स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो श्रृंखला में। मेरा नाम है HP SOLANKI. Parvo virus सुर्खियों में क्यों? हाल ही में महाराष्ट्र के अमरावती शहर में 20 से ज़्यादा कुत्ते मृत पाए गए। जांच से पुष्टि हुई है कि ये सभी कुत्ते parvo वायरस से संक्रमित थे। parvo वायरस का विस्तार अधिक तेजी से होता है। कुत्ते व उनके बच्चों के लिए ये जानलेवा साबित हो सकता है। इस वायरस से कुत्तों में खूनी दस्त, उल्टी, अत्यधिक वजन घटना, निर्जलीकरण और सुस्ती आदि जैसे लक्षण पाए जाते हैं। बता दें कि इस वायरस का विस्तार संक्रमित कुत्तों के प्रत्यक्ष संपर्क में आने से, प्रदूषित जल के सेवन से, संक्रमित मलमूत्र के संपर्क में आने से होता है। दरअसल विशेषज्ञों का कहना है कि कोविड 19 के कारण कुत्तों का वैक्सीनेशन नहीं हो पाया है। उल्लेखनीय है कि इसका कोई सुनिश्चित इलाज तो नहीं है, लेकिन जिन कुत्तों का वैक्सीनेशन हो चुका है उनमें इस तरह का संक्रमण फैलने का खतरा कम हो जाता है। आपको बता दें कि अब तक parvo वायरस से 2000 से अधिक कुत्ते संक्रमित हो चुके हैं। इसके कुछ मामले तमिलनाडु के चेन्नई में भी रिकॉर्ड किए गए थे। संक्रमण की पुष्टि पशु विशेषज्ञ करते हैं। ध्यान देने योग्य तथ्य है कि 90% मामलों में संक्रमित कुत्ते की मौत हो जाती है। लेब्राडोर, जर्मन शेफर्ड और रॉटवीलर नस्ल के कुत्तों में इस वायरस का संक्रमण होने का खतरा सबसे ज़्यादा है। parvo वायरस का विस्तार का सबसे पहला मामला 1967 में सामने आया था। ये संक्रामक डीएनए वायरस है और भारत में इसका सबसे पहला मामला 1980 में पाया गया था। उल्लेखनीय है कि इससे कुत्तों का इंटेस्टिनल ट्रैक्ट और बोन मैरो नकारात्मक रूप से प्रभावित होता है। इस बीमारी का संक्रमण इंसानों में होता है, इसकी पुष्टि अभी तक नहीं हो पाई है। हालांकि इंसानों के जरिए ये कुत्तों में जरूर पहुंच जाता है।
आपको हमारी ये वीडियो श्रृंखला कैसी लगी, आप लाइक या डिसलाइक का चुनाव कर सकते हैं। साथ ही HP SOLANKI study को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।